नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Worlds Green में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सरसों की उन वैरायटी के बारे में जिनमें तेल की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है। तो कौन-कौन सी वो वैरायटी है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो वीडियो को एंड तक वो ज़रूर कीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो इस लिस्ट में जो पहला नाम आता है वो आता है शक्तिवर्धक कंपनी की S V J H eighty four. ये हाइब्रिड सीड्स है। अगर इस वैरायटी के उत्पादन की बात करें तो इसके उत्पादन की क्षमता जो होती है बारह से चौदह क्विंटल पर एकड़ आप इसकी बुआई करके उत्पादन ले सकते हैं। शाखाएँ की बात करें, फुटाव सबसे ज़्यादा होता है इसमें, शुरू से ही फुटाव स्टार्ट हो जाता है इनके। फलियाँ बड़ी मजबूत होती है इनकी, इसी वजह से इनकी फलियाँ तिड़कने के बाद इनका दाना झड़ता नहीं है। मौसम की बात करें तो इस वैरायटी पे पाले का असर बहुत कम ही होता है। इस वैरायटी के पौधे की एक फली के अंदर 18 से 22 दाने होते हैं और दानों में वजन होता है। इस वैरायटी के पौधे पर फलियां ज़्यादा लगती है, यानी फलियों की जो संख्या आती है एक पौधे के ऊपर 180 से 220 फलियां इसमें आ जाती हैं। बीमारी की बात करें तो ये रोग प्रतिरोधक क्षमता वाला किस्म है, यानी इसमें सफ़ेद रतवा रोग नहीं लगता है। समय बात कर लें पकने कितने समय में पक्के तैयार हो जाती है ये वैरायटी, 135 से 140 दिन में ये पक्के तैयार हो जाती है। बुआई का समय कब है? अक्टूबर महीने में आप इसकी बुआई कर सकते हैं, यानी अक्टूबर के पहले हफ्ते में ही आप इसकी बुआई कर दीजिए और इससे बम्पर पैदावार ले सकते हैं। ये काली सरसों है आपकी, इसका रंग काला होता है बीज का। पौधे की ऊंचाई आपकी कितनी जाती है, इसकी पौधे की ऊंचाई आपकी हो सकती है 140 से 160 सेंटीमीटर की ऊंचाई जाती है। इसी वजह से क्या होता है, ये मध्यम आकार की होने की वजह से इसकी फसल काफ़ी कम ही गिरती है। बीज दर की बात कर लें तो एक किलोग्राम पर एकड़ के हिसाब से इसका बीज दर काफ़ी है। और तेल की मात्रा की बात करें तो सबसे ज़्यादा तेल मात्रा है इसके अंदर बयालीस से पैंतालीस परसेंट इसके अंदर तेल की मात्रा होती है। पानी की ज़रूरत कितनी होती है, तीन पानी की ज़रूरत इस वैरायटी को होती है, यानी तीन पानी में ये पक्के तैयार हो जाती है। इस लिस्ट में दूसरा नंबर आता है शक्तिवर्धक कंपनी की ही एस वी जे एक सौ एक। ये भी हाइब्रिड सीड्स है, ये भी आपके काली सीड्स है और इसमें तेल की मात्रा काफ़ी ज़्यादा। इस वैरायटी को पकने में जो समय लगता है 125 से 130 दिन में ये पक्के तैयार हो जाती है। बुआई का समय क्या है इसके लिए, सितंबर से लेकर दिसंबर तक आप इस वैरायटी की बुआई कर सकते हैं। अगेती और पछेती दोनों तरह की बुआई आप इस वैरायटी की कर सकते हैं। ऊंचाई की बात करें पौधे की, 120 से 130 सेंटीमीटर का पौधा होता है, यानी मध्यम आकार का पौधा होता है। मध्यम आकार का पौधा होने की वजह से फसल नहीं गिरती है। शाखाएँ की बात करें तो इस वैरायटी के शाखाएँ फुटाव शुरू से ही स्टार्ट हो जाता है, यानी जब पौधा स्टार्ट होता है तभी से ही फुटाव स्टार्ट हो जाता है। एक पौधे से हमें 18 से 20 शाखाएँ निकलती हैं। फलियों की बात करें, पौधे पर फलियाँ सबसे ज़्यादा आती है। एक शाखा पर पैंसठ से सत्तर फलियाँ आती हैं और एक पौधे से ढाई सौ से तीन सौ फलियाँ मिलती हैं। दाने की बात करें, एक फलियों से हमें 20 से 23 दाने मिल जाते हैं। दाने काले, मोटे और चमकदार होते हैं। तेल की मात्रा इस वैरायटी के अंदर आती है बयालीस से चौवालीस परसेंट।
बीज दर की बात कर लें इस वैरायटी के अंदर तो एक किलोग्राम पर एकड़ के हिसाब से इस बीज का बीज दर रिक्वायर होता है। मौसम की बात करें तो पाला भी इस पे इस वैरायटी को काफ़ी कम लगता है। रोग प्रतिरोधक क्षमता की बात करें, ये रोग प्रतिरोधक क्षमता वाली किस्म है, यानी इसमें सफ़ेद अथवा रोग नहीं लगता है। पानी की बात करें तो इसकी फसल को, यानी इस वैरायटी की फसल को तीन पानी की ज़रूरत होती है। उत्पादन की बात करें इस वैरायटी के लिए तो इसकी वैरायटी का उत्पादन होता है हमें चौदह से पंद्रह क्विंटल पर एकड़ हम इसका उत्पादन ले सकते हैं। इस लिस्ट में तीसरा नंबर आता है pusa musterd 28। इस वैरायटी को पकने में जो समय लगता है 105 से 110 दिन इसको पकने में लगता है। क्षेत्र है जिसके हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, दिल्ली आदि। उत्पादन की बात करें तो इस वैरायटी से आप 17 से 19 क्विंटल पर हेक्टर उत्पादन ले सकते हैं। तेल की मात्रा इस सरसों की सी वैरायटी के अंदर होती है इकतालीस से बयालीस परसेंट। बुआई का समय जो है इस वैरायटी का वो है सितंबर से दिसंबर मध्य तक आप इसकी बुआई कर सकते हैं, यानी अगेती और पछेती दोनों बुआई आप इस वैरायटी की आसानी से कर सकते हैं। नेक्स्ट वैरायटी जो आती है वो है narendra 2। ये देसी वैरायटी है, उन्नीस सौ छियानवे से ये डेवलप हुई थी, तब से अब तक इसको बोते आ रहे हैं किसान। तो इसका जो समय है पकने में जो समय लगता है 125 से 130 दिन इसको पकने में लगता है। उत्पादन की बात करें तो इसमें सात से आठ कुंटल पर एकड़ आप उत्पादन ले सकते हैं। दाना इसका मोटा होता है, वजनदार होता है। इस वैरायटी की सरसों में जो तेल की मात्रा होती है वो तिरालीस से चौवालीस परसेंट होती है और ये तीन पानी में पक के तैयार जाती है। बुआई का समय इस सरसों के बुआई आप अगेती बुआई कर सकते हैं, सितंबर माह से अक्टूबर माह के बीच में आप इसकी बुआई कर सकते हैं। नेक्स्ट वैरायटी जो आती है वो आती है pitambari. ये देसी वैरायटी है, ये एक पीली सरसों की वैरायटी है। ये 2009 से अब तक इसको बोता जा रहे हैं किसान। इसको जो पकने में समय लगता है 110 से 115 दिन में पक के तैयार हो जाती है। उत्पादन की बात करें तो 18 से 20 कुंटल पर हेक्टर ये उत्पादन आपको दे देती है। तेल की मात्रा की बात करें तो बयालीस से तिरालीस परसेंट इसमें तेल की मात्रा होती है। चार पानी में ये पक के तैयार हो जाती है। बुआई का समय अगेती और पछेती बुआई दोनों तरीके से आप इसकी बुआई कर सकते हैं। नेक्स्ट वैरायटी जो आती है वो है k 88। ये भी हमारी देसी वैरायटी है और पीली सरसों की ये वैरायटी है। उन्नीस सौ अठहत्तर से अब तक इसको किसान बोते आ रहे हैं। इस वैरायटी को पकने में जो समय लगता है 125 से 130 दिन में ये पक्की तैयार हो जाती है। उत्पादन की बात करें तो इसमें उत्पादन आप 16 से 18 कुंटल पर हेक्टर आप आसानी से ले सकते हैं। तेल की मात्रा की बात करें तो चौवालीस से पैंतालीस परसेंट इसमें तेल की मात्रा होती है। पानी चार पानी में पक्के तैयार हो जाती है। बुआई का समय की बात करें तो अगेती बुआई इसकी कर सकते हैं आप, यानी सितंबर और अक्टूबर माह में आप इसकी बुआई कर सकते हैं। पौधे की ऊंचाई तीन से पाँच फीट तक की हो जाती है। नेक्स्ट वैरायटी जो आती है वो है trikuta गोल्डन 99। ये भी येलो हाइब्रिड सीड्स हैं। इसका जो पकने में समय लगता है सौ से एक सौ दस दिन में ये पक्के तैयार हो जाती हैं। उत्पादन की बात करें तो सात से आठ कुंटल पर एकड़ इसका उत्पादन हो जाता है। तेल मात्रा की बात करें तो इसके अंदर बयालीस से तिरालीस परसेंट तेल की मात्रा होती है। इस वैरायटी का दाना मोटा और पीला और वजनदार होता है। बुआई के समय की बात करें तो सितंबर से दिसंबर तक आप इसकी बुआई कर सकते हैं, अगेती पछेती दोनों तरह की बुआई इसकी आप कर सकते हैं।
नेक्स्ट वैरायटी जो आती है वो होती है पाइनोर की पैंतालीस एस बयालीस। इसका उत्पादन जो होता है चौदह से पंद्रह कुंटल पर एकड़ आप इसका उत्पादन ले सकते हैं। इस वैरायटी को पकने में जो समय लगता है 120 दिन लगता है। बुआई का समय है आप पाँच अक्टूबर से नवंबर तक आप इसकी बुआई कर सकते हैं। पानी, तीन पानी में ये वैरायटी पक्के तैयार जाती है। लंबाई की बात करें पौधे की तो 160 से 180 सेंटीमीटर पौधे की लंबाई चली जाती है। दाना इस वैरायटी का पूरा और पतला होता है। एक फली के अंदर 12 से 15 दाने निकलते हैं। और तेल परसेंटेज की बात करें तो इसके अंदर बयालीस से तिरालीस परसेंट तेल की मात्रा होती है। नेक्स्ट वैरायटी जो आती है बायर्स कंपनी की पी बावन बाईस, ये एक हाइब्रिड वैरायटी है। इसके उत्पादन की बात करें तो तेरह से पंद्रह कुंटल पर एकड़ आप इस वैरायटी से उत्पादन ले सकते हैं। पकने में जो समय लगता है 125 से 128 दिन में पक के तैयार हो जाती है। ये एक अगेती बुआई की किस्म है। बीज दर की बात करें एक किलोग्राम पर एकड़ आप इसका बीज दर इसका रिक्वायर होता है। पानी तीन पानी में पक के तैयार जाती है। तेल परसेंट की बात करें तो तेल की मात्रा इसके अंदर बयालीस परसेंट होती है। ये एक रोग प्रतिरोधक क्षमता वाली वैरायटी है। इस वैरायटी के पौधे की ऊंचाई 180 सेंटीमीटर तक की हो सकती है। इस लिस्ट में जो आखिरी वैरायटी आती है वो आती है पाइनोर की पैंतालीस एस छियालीस। उत्पादन की बात करें तो 12 से 14 कुंटल पर एकड़ आप इसका उत्पादन ले सकते हैं। इस वैरायटी को पकने में जो समय लगता है 115 से 125 दिन में पक्के तैयार जाती है। तेल की मात्रा की बात करें तो बयालीस परसेंट इसमें तेल की मात्रा होती है। इसके पौधे की लंबाई 160 से 160 अस्सी सेंटीमीटर तक चली जाती है। इस वैरायटी के दाने का साइज मोटा और चमकदार होता है। इस किस्म को तीन पानी की ज़रूरत होती है। तो ये थी सरसों की कुछ देसी और हाइब्रिड वैरायटी जिनमें तेल की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है। तो किसान भाइयों, आप अपने हिसाब से कोई भी एक हाइब्रिड सीड्स या देसी सीड्स ले सकते हैं और अपनी सरसों की बुआई कर सकते हैं जिसमें सरसों की तेल की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है। तो किसान भाइयों, आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।